कोविड के नए वायरस ओमिक्रॉन को इस संकट को देखते हुए मनपा प्रशासन ने तैयारी शुरू कर दी है। मनपा के सभी अस्पतालों में 450 बेड, 1100 ऑक्सीजन सिलेंडर और पर्याप्त मात्रा में दवा उपलब्ध कराई गई है। जरूरत पड़ने पर 500 और बेड पर ऑक्सीजन की व्यवस्था की जा सकती है। मेडिकल कॉलेज, मेयो, एम्स में जरूरत पड़ने पर मनपा की तरफ से स्वास्थ्य कर्मचारी नियुक्त किए जा सकते हैं। यह जानकारी मनपा के चिकित्सा स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर संजय चिलकर ने दी। विधान परिषद की आचार संहिता होने के बाद भी आपात परिस्थिति होने की वजह से महापौर दयाशंकर तिवारी ने शुक्रवार को समीक्षा बैठक की। इस दौरान महापौर को तैयारियों से अवगत कराया गया। महापौर ने कहा कि तैयारियां बेहतर है, पर पिछले अनुभवों को देखते हुए सचेत रहने की ज्यादा जरूरत है। मनपा को अलर्ट मोड पर रहना चाहिए। बैठक में पार्षद सुनील अग्रवाल, अतिरिक्त आयुक्त राम जोशी, डॉक्टर संजय चिलकर, चिकित्सा अधिकारी गोवर्धन नवखरे आदि उपस्थित थे। महापौर को कोविड के नए वायरस के बारे में जानकारी दी गई। चिलकर ने बताया कि अब तक हुए अनुसंधान से ज्ञात हुआ कि ओमिक्रॉन श्रेणी के वायरस का तेजी से प्रसार होता है। महापौर ने कहा कि घबराने की जरूरत नहीं है। nagpur में अठानवे फीसदी लोगों ने पहला टीका लगवा लिया है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur।